आपका पहला सवाल है, कौवा का जीवन काल कितने वर्षों का होता है? आपका ऑप्शन है ए चार वर्ष, बी तीन वर्ष, सी पाँच वर्ष, डी सात वर्ष। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी पाँच वर्ष। आपका दूसरा सवाल है, किस देश में पेड़ लगाने पर सरकारी नौकरी मिलती है? आपका ऑप्शन है ए अमेरिका में, बी फिलीपींस में, सी भूटान में, डी श्रीलंका में। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी फिलीपींस में। अब आपका तीसरा सवाल है, सन 1919 में किस बैंक का उद्घाटन गांधी जी के द्वारा किया गया था? आपका ऑप्शन है A Maharashtra bank, B Sind bank, C Punjab bank, D Union Bank of India. आपका सही उत्तर हो जाएगा option D Union Bank of India. सवाल नंबर चार है, खो खो खेल के एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? आपका ऑप्शन है ए ग्यारह खिलाड़ी, बी आठ खिलाड़ी, सी नौ खिलाड़ी, डी छह खिलाड़ी। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी नौ खिलाड़ी। सवाल नंबर पाँच है, भारत में अब तक कितनी बार नोटबंदी हो चुकी है? आपका ऑप्शन है ए पाँच बार, बी तीन बार, सी एक बार, डी आठ बार। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी तीन बार। रोजाना कुछ नया सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। आपका छठा सवाल है, किस देश का प्रत्येक नागरिक सैनिक है? आपका ऑप्शन है ए नेपाल, बी रूस, सी चीन, डी इजराइल। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी इजराइल। सवाल नंबर सात है, भारत में सबसे ज्यादा ताले का उत्पादन कहाँ होता है? आपका ऑप्शन है ए अलीगढ़ में, बी गोरखपुर में, सी कानपुर में, डी लखनऊ में। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए अलीगढ़ में। अब सवाल नंबर आठ है, ऐसा कौन सा जीव है जिसको भूकंप आने से पहले ही उसका पता चल जाता है? आपका ऑप्शन है ए हाथी को, बी कुत्ता को, सी गाय को, डी मछली को।
आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी मछली को। सवाल नंबर नौ है, मानचित्र में नदी को किस रंग से दिखाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए काला रंग, बी हरा रंग, सी नीला रंग, डी पीला रंग। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी नीला रंग। सवाल नंबर दस है, क्या खाने से किडनी हमेशा स्वस्थ रहती है? आपका ऑप्शन है ए प्याज, बी केला, सी आलू, डी आम। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए प्याज।